पुत्री के घर बिना बुलाये जा सकता है, पुत्री भी बिना बुलाये आ सकती है पिता के घर, वेद इसका हवर्णन करते हैं, जाओ, सुधामा सक्ष चाते थे, कि बहुत लंबा समय हो गया, वो द्वार का धीश बने हुए हैं, क्या पता हो, ये न जाने कि ये सुधामा कुछ मांगने के लिए आया है, ऐसा सोचके वो रुख जाते थे, नहीं जाते थे, जब गुरकुल में पढ़ने की अवस्था हुई, कृष्ण और बल्डाव जी की, तब उनके पिता श्री वाजदेव जी, वस्देव जी ने बोला, कि हे मेरे बेटो, अभी तुमारी अवस्था है गुरुकुल में पढ़ने की, रत तुमारा तैयार है, सार्ती रतले के खड़ा है, तुम जाओ, रत में सवार हो जाओ, और उज्यन नगरी जाओ, वहाँ पर एक महान संत है, संदीपनी मुनी, उनके आश्च्र में रहकर के, विद्या अध्यापन करो, कृष्ण बलराम जी, सुरत में सवार हुए, इस आर्ती लेकर जा रहा था, उज्यन नगरी कुछी दूर होगी, पहुँच गया, बहुत मार्गते कर लिया, उज्यन नगरी एक माइल, दो माइल रही, ऐसा समय हो गया कि संद्या समय था, थोड़ा अंध्यरा होने शुप्रारंब हो गया, जंगल में होके रत जा रहा था, लेकिन उस जंगल में एक किसी बालक की रोनी की आवाज सुनाई दी, कृष्ण भगवान ने बोला कि सार्थी, रत रोको, हम जानना चाहते हैं ये बालक कौन रो रहा है इस जंगल में, सार्थी ने कहा, कनिया, तुम जगे-जगे मेरा रत रोकवा देते हो, हम लेट हो रहे हैं, देर हो रही है, देखो अंधेरा भी होनी जा रहा है, उज्जेन नगरी अभी और भी दूर है, लेट भगवान स्री कृष्ण ने सार्थी के कांदे पर, पीछे से हाथ रखा, कि सार्थी हमारा रत रोको, सार्थी समझ गया कि ये आदेश हुआ है, रत रोक दिया, भगवान रत से कूदे और जहां बालक रो रहा था, वह पहुंचे, बालक छोटी अवस्था का है, रो रहा है, पीडित है, दर्द से, भगवान स्री कृष्ण ने, वह भी बालकी थे, 12 वर्ष के थे, 13 वर्ष के थे, ऐसी अवस्था भगवान की थी, जब गुर कुल में गए, पहले विध्यारती थोड़ी उमर ज़्यादा हो जाने पर ही स्कुल में जाते थे, अभी तो तीन वर्ष के बालक को और एक वर्ष के बालक को ये टीवी के दिखाने लग जाते हैं कार्टू, कि ये कुछ जान ले सीख ले, पहले ऐसी जल्दी नहीं थी, साइन्टिफिक रीजन है इसके पीछे बहुत बड़ा, लेइन मैं कहूंगा तो लोग नहीं समझेंगे आज के वाता वर्ण में, भवान श्री कृष्णा हाद जोड़कर खड़े होए कि हे विप्रदेव, आप चिन से और चैरे से मुझे ब्रह्मन बालक लग रहे हैं, कहिए मैं क्षत्री का पुत्र हूँ, मैं आपके किस प्रकार से मदद कर सकता हूँ, कैसे आपके इस कष्ट को निवारन कर दूँ, आप क्यों रो रहे हैं, ये सुदामा जी थी, सुदामा जी भववान से पहले गुर कुलमा आ गए थे, और गुरु जी ने लकड़ी बें चुनने के लिए भेजा था, बन में जाओ बच्चा, लकड़ी चुन के लाओ, लकड़ियों का गठर बांद लिया था, लेकिन चलने लगे गुरु जी के आश्रम के और, तो पाओं में एक बड़ा भारी काटा चुप गया, और काटा भी ऐसा कि ओ, कौमल पाओं में तुचा को छेदन करके, और इधर से उधर निकल गया, नीचे से, और उपर तक निकल गया पाओं में, फाबे के अंदर, और ये बालक रो रहा है, बुई तरह, सुदामा बोलेगी, एक शत्रिय पुत्र, मुझे कोई और प्रकार का दुख नहीं है, देखो मेरे पाओं में काटा चुबा है, मैं अत्यनत पीडित हूँ, मुझसे निकल भी नहीं रहा है, दर्द हो रहा है, भगवान गार, अरे, अभी लो, मैं निकाल देता हूँ, भगवान तुरंत जमिन में बैठे और घुटने पर सुदामा जी का पाओं रखा, और काटे को, अपने मूँ से, दातों से कीच के, निकाला, और निकाल के, दो-तिन चुमन भी पाओं में ले लिए, भगवान को मालूम था, कि ये सुदामा कोई साधरन बालक नहीं है, ये मेरा परमभक्त है, भगवान अपने भक्त के, पाओं में चुमन ले रहे हैं, सुदामा जी, मिलने से हिचके चाते हैं, सुशिला भार-भार कहती है, कि चले जाओ, कुछ मांगना नहीं, अरे मिलके तो आओ, हर्च क्या है, और द्वारगापुरी है कितनी दूर हमारे घर से, डेट सो किलो मीटर, पोरबंदर से द्वारगापुरी, डेट सो किलो मीटर, तक करीब हैं, लेकिन जब रोज-रोज कहती थी, तो एक दिन सुदामा जी ने कही दिया, कि तू रोज-रोज भोलती है, मैं चला जाओं, लेकर क्या जाओं, मेरे पास तो कोई सौगात नहीं है, ले जाने के लिए, इतने अरसे, लंबे अरसे के बाद मैं मेरे मित्र से मिलूँगा, और मे इसका इंतिजाम मैं करूंगी, या या चिक ब्रत आपने लिया है, मैंने नहीं, नै मांगने खाने का ब्रत आपने लिया है, मैंने नहीं, मैं कहीं से भी अड़ोस-पड़ोस से कुछ मांग के लाओंगी, उसको आप सौगात रूप में ले जाना, शुशिला कही घरों में गूमी फिरी, क्योंकि कहां तक रोज परिशान हो, यहां रोज रोज देते देते, आकर एक घर में से उनको कुछ चावल के चावल मिले, चावल के दाने, टुकड़े जो होते हैं चावल के, खीर में जिनको डालते हैं, देसी चावल के टुकड़े, वो भी तीन ही गिनके, ब्रामनी खोशुई और उनको एक कपड़े में बांद के, तीन मुठ़्ी चावल को और सुदामा जी को दे दिया, कि यह लोग अपने मित्र को ही सौगात दे देना, वो प्रसन्न हो जाएंगे, वो तो द्वारिकाना आत है, उनको क्याले, वो तो फूल से भी प्र प्रेम ही तो चाहिए उनको, यह प्रेम की सौगात है, ले जाओ, चले जाओ, सुदामा जी तैयार हुए, जैसे ही मुर्गा बोला सुबह सुबह, वो चल दिये हैं, चावलों की गाठ ले करके, आगे द्वारकापुरी आगे, चलते चलते आराम करते रस्ते में, पेड के नीचे बैठते उठते हैं, द्वारकापुरी, जब द्वारका धिश्वगवान थे तो बड़ी रंगीन थी, शोबित थी, सुशोबित थी, बहुत ब्रह्मन आते थे, रिशी मुनी आते थे, दान दक्षना लेने वाले आते थे, गरीब लोग आते थे, कुछ हमको भी मिले, कुछ एक ब्रह्मनों का जुन्ड द्वारकाधिश के दर्शनों को जा रहा था, सुधामा तो हिचकिचा गए कि मुझे मैं जाओं कैसे, अब ये तो साथ दर्वाजे पार करूँ, तब मैं भगवान स्री कृष्ण तक पहुंश तकूँ, संबह है, लेकिन मैं जाओं कैसे, मुझे तो पहले दर्वाजे परी द्वारपाल रोग देगा कि ठेरो, कहा जा रहे हो, मेरी हालत अच्छी नहीं है, मेरे बदन पर कोई कुड़ता भी नहीं, मैं फटी तूटी से एक धोती पहन रखी है, पाओं मेरे बिवाई फट रही ह यह जरूर रोग देगा मुझे, पागल समझ के, या दी नीन समझ के, कि तुमारा क्या काम, सुधामा जी जब देखा कि एक जुन्ड ब्रामणों का जाराय अंदर गुशते हुए, वो जुन्ड के बीच में गुश गए, और जैसे तैसे सातों दर्वाजे पार कर गए है, दर्शन देने आएंगे, वहाँ चले गए, सुधामा जी का मन बड़ा लालाइत हुआ, कि इनको दर्शन देने जाने कब आएंगे, कितनी देर माएंगे, मैं तो सीधा जाना चाहता हूँ उनके पास, वो इतनी आकरशित हो रहे थी, कि जहां स्री कृष्ण है, वहां हमें तुरंत पहुँच जाना चाहता हूँ, जहां मेरा मित्र है, वो हमें अभी मिलने ना चाहता हूँ, किसी के नजर पड़ गया तो मुझे भगा देंगे, और उत परमात्मा की कृपा है, उनकी बुद्धी में, उनकी इर्दय में परमात्मा ही, प्रेरी तुए, प्रेर लेकिन रुकमनी जी के महल में प्रवیirens करना है, तो और भी कठिन भात है, साथ दरुआजयों को तो शायद कोई भी पार कर ले। लिए रुक्मनी जी तो पट्रानी है भगवान की प्रदान पट्रानी है अश्ट पट्रानियों में उनके महल के दर्वाजे पर जरूर द्वारपाल और भी मजबूत खड़ा है उसने तो रोक दिया कि ठैरो तुम कौन हो और किस से मिलने के लिए यहां आए भाईया मेरा नाम सुदामा है मैं सुदामा पुरी से आ रहा हूँ पोरवंदर से मैं कृशन से मिलना चाहता हूँ कृशन से सीधा सीधा नाम लेते हो द्वार का दीश नहीं कहा जाता तुम्हारे मुख से भाईया क्या बताऊं कृशन मेरा मित्र है तो मित्र को नाम लेकर नहीं बोलू, तो कैसे बोलू? मित्र है, क्या पागल हो गया है, क्या भंग पी कया है ब्रामपन? नहीं, मैं कभी भंग नहीं पीता. मेरा मित्र है, मैं आप से क्यों जूट बोलू? दौरपाल थोड़ा सा ब्रहमित हुआ कि शायद हो शायद ना हो चलो मैं पूछता हूँ जाकर कि दौर कदीश को दौर कदीश को जाकर पूछा दौर कानात आपके दर्शन को एक ब्रहमन आया है वो कहता है कि मुझे एक कृष्ण से मिलना है आपका नाम लेता है सीधा और ये भी कहता है कृष्ण मेरे मित्र है उसके तन पर ना तो कोई जब्बा है पाओं में चपल नहीं है बिवाईयां फट रही है खून टपक रहा है मरा गिरा साथ कहता है मेरा नाम सुदामा है जाके कहो मैं कृष्ण से मिलने आया हूँ कृष्ण मेरा मित्र है द्वार का दीश्त को थोड़ा आनंद मिला खाणों से सुनकर सुदामा का नाम उन्होंने कहा द्वार पाल एक बार फिर से कहो कौन आया है दर्वाजे पर क्या नाम बतलाता है उलो द्वार का नात सुदामा बलेगवार फिर कहो क्या नाम बतलाता है वो ब्राह्मन द्वारकनाद वो कहता है मेरा नाम सुदामा है बगवान सुदामा को एक उंची अलाप लगाई सुदामा के लिए सुदामा और भाग लिए सुदामा को मिलने के लिए उनके मुकुट कांदे का पी तांबर गिर गया जमीन पर होश नहीं दोड़े दर्वाजे की हो और जाके अपनी मित्र को गोदी में बर लिया और रॉमान चित होकर आँखों से आशु बहने लगी सुधा महाँ मेरे मित्र सुधा महाँ यह तुमने क्या हालत बना रखी है काभी देर तक चिप्टे रहे सुधा महा के शरीर से जब एक और से बल्राम जी आ रहे थे तो उन्होंने कृशन जी के कांदे पर हाथ रखा कि कृशन क्या बात है तब कृशन जी को थोड़ा सा आशु समेठे और होश में आए कि भईया हे हे यह मेरा वित्तर है सुधामा मैं और सुधामा आप और सुधामा हम सब एक साथ पढ़ते थे उज्यन नगरी में सुधामा जी को अंदर ले गए उनके चरन धोये चरन धोने के लिए रानिया पानी लेकर आई जारियों में लेकिन भगवान ने अपने नेत्रों में से चुचाने वाले अस्तुओं से ही सुधामा जी के चरन धो दिये इतने अस्तुओं निकले भगवान के प्रेम उमड़ पढ़ा कि मेरा भक्त काटे चुवे उगे ते इदर उदर छोटे मोटे पाओं में सब निखा ले सुंदर भूजन करवाए रुक्मणी जी की सेज पर उनको बिठाया रात वरी रुक्मणी जी की सेज को ही जो लक्ष्मी की सेज है रुक्मणी जी साक्षाद लक्ष्मी का आउतार है लक्ष्मी जी के सेज पर सुदामा एक कंगाल ब्राह्मन को उन्होंने बिठाया पूजन किया आर्ति की भोजन कराया जो सुदामा लेटने लगे तब उनके चर्ण दबाने लगे और पूछने लगे कोई हमारी पुरानी बात कहो सुदामा जब हम मुनी जी के आश्रम में थे आपस में बात करते हैं गुरु जी के इस्थान की जैसे प्रबात हुआ सुदामा को बिधा कर दिया कुछ नहीं दिया एक फूटी कौडी भी नहीं दिया सुदामा बड़ा प्रसन था जा रहा है अपने घर की और प्रसन होता हुआ नाश्ता गाता हुआ क्या मेरे प्रभु कितने क्रपालों है देखो मुझे इतना सतकार सम्मान किया इतना प्यरिम किया लिए उनको मालूम है कि मैं कुछ धन दौलत दूँगा मेरे मित्र को तो यह अपनी शुद्ध भक्ती से कहीं ब्रमी तो कर माया मेंने चला जाए मुझे देखो कुछ नहीं दिया बहुत आनली तो होता हुआ सुदामा आया सुदामा जी अपने घर आ गए सुदामा जी घर तो आ गए लिए जब घर के दर्वाजे को देखा तो दर्वाजा तो है नहीं वह पर नए उनका घर है भगवान की लीला को पहचानना बड़ा मुश्किल है शीरिमत भागत गीता के उपर सुरदध जिनकीências और भगवान के उपर जिनकी सुरदध है वो इन कताओं को जानते हैं पहचानते हैं सुदामा जी के घर की जगा एक सुन्दर महल खड़ा हो गया रात रात में क्या नहीं हो सकता जब भगवान के इशारे से सोने की दुआर का पुरी बन सकती है बिश्व कर्मा जी निर्मान करने आ सकते हैं समुद्र के बीच और बीच तो सुदामा का भी सुन्दर महल खड़ा हो सकता है चार मंजिलका छे मंजिलका लें सुदामा जी तो परिशान और ब्याकोल हो गए की मेरा घर आखिर गया कहां क्या मैं किसी दूसरे गाउं में तो नहीं चला आया हूँ गाव तो वो ही है लोग वो ही है जाने पहचाने ठीक मैं पूछता हूँ तो एक आदमी से पूछा कि भाईया सुनो यहां मेरी एक जौपड़ी थी उसका क्या हुआ क्या मैं सही हूँ यह कहकर यह मेरा एक घर छोड़ के गया था मैं मेरे मित्र से मिलने गया था मेरी पत्नी थी शुशिला वो भी नहीं नजर आ रही है बद वो पूछी रहा था इतनी देर मैं तो महल के उपर से शुशिला ने आवाज दी अजी सुनो ब्रहमित मतो यह आपका ही घर है मैं आ रही हूँ ठेरो कुछ सक्षियों के साथ में सुशिला आई और सुदामा जी को महल में ले गई यह आपका घर है यह आपके मित्र की देन है सौगाद दीग नहीं उनको आपने सुशिला मेरी मित्र भौत अच्छे है उन्होंने मेरे मैंने भौत छुपाया मैं बहुत शर्मता था कि कैसे यह चावल के टुकडे और इतनी बड़ी सोनी की द्वारिका में रहने वाले मेरी मित्र को दूँ लिए उन्होंने जवरदस्ती मुझसे छीन लिए और मुठी भरबर के खाने लगे शुष्यला बोली उसी का यह परिणाम है आपने उनको तीन मुठी चावल दिये थे उन्होंने यह इतना सुन्दर महल हमको दे दिया भवान परमदयालों है अपने भक्तों पर कृपा करते हैं जो उनकी शर्ण मा आते हैं उनको शर्ण देते हैं भवान स्री कृष्यन अर्जन को कहते हैं कि दुराचारी ब्यक्ती भी कोई मेरी शर्ण ले और मेरा भजन करे तो वह भी सादन भक्ती में प्रिवेश करता है और एक दिन मुझे प्राप्त कर लेता है क्षिप्रम भावती धर्मात्मा शश्वच्छान्ति मनिगच्चती कौनते प्रतिजानी नयमी भक्ता प्रहच्चती हे कुंती नंदन ये गोसना कर दो कि मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता कैसे होगा जिसको भगवान स्वयम रक्षा करना चाहते हैं उसका नाश बला कैसे होगा नयमी भक्ता प्रहच्चती क्षिप्रम भावती धर्मात्मा शीगरी ऐसा दुराचारी व्यक्ती भी जो मेरी शर्ण लेता है वो महात्मा हो जाता है महानात्मा शश्वच्छान्ति मनिगच्चती और उसको शाश्वत शान्ती की प्राप्ती हो जाती है यानि बैकुंट प्राप्त हो जाता है मेरे भक्त को मेरा धाम प्राप्त हो जाता है इस नवे अध्याय की अंतिम इसलोग में भगवान सुन्दर बात कह रहे हैं अर्जुन को कहते की मनमना भव मदभक्तो मध्याजी इमाम नमस करूँ ये अर्जुन तु मेरा भक्त बन तु मेरा भक्त बन मुझे प्रणाम कर मेरा पूजन कर भगवान अपनी प्राप्ति के साधन बतला रहे हमें और अर्जुन को कि भगवान को प्रणाम करना चाहिए एहंकार बोलता है कि भगवान को हम क्यों प्रणाम करें हम जानते भी नहीं कौन भगवान है हमारा क्या उनसे रिष्टा है क्यों हम प्रणाम करें तो ये एहंकार ऐसे सवाल उठाता है भगवान का और हमारा शास्वत सम्मंद है भगवान हमको नहीं भूले हैं लिएन हम उनको भूल जाते हैं माया से ब्रहमित होकर तब इस संसार में फंसते हैं जनम मरण जराव्यादी के चक्र में गूमते हैं जैसे तेली का बैल कोल हूँ के चारतरफ चक्र लगाता है तेली के बैल की आँखों पर पट्टी बंदी रहती है काले रंकी आपने कभी देखा होता है आज कर शायद सिस्टम उठ गए हो लिएन 40 साल पहले भी जाओगे आज भी कहीं होंगे तो तेली का बैल गूमता है घानी चलते रहती है कोलू चलता रहता है और उसमें सरसों या तिली जो भी डालोगे तेल निकल निकल के बरतन में भरता रहता है लेनो तेली के बैल के आँखों पर काली पट्टी बंदी होती है और एक बर उसको मालिक थोड़ा हलकारा मार देता है चल चल नाटी तो विचारा गूमता रहता है फिर तेली चाय किदर भी बैठा हो उसका मालिक थोड़ा डंडा को खटखटा देता है तो यही समझता है कि मेरे पीछे ही है कभी मार ने दे और उस चलता रहता है फिर कभी बैल रुके तो थोड़ा और डंडा कटखटा देता है क्योंकि उसकी तो आँखों पर पट्टी है वो देख नहीं पाता कि मालिक मेरे पीछे नहीं है कहीं दूर बैटके कभी-कभी डंडा बजा देता है जमीन पर तो मैं थोड़ा डर जाता हूँ फिर चलने लगता हूँ तो आँखों पर काली पट्टी बंदी हुई है यही ब्रह्म है यही माया है यही अंधकार है तो मैं यह संसार में बटकाता है यही कोई ज्यानी पूर्ष आपकी आँखों से काली पट्टी हटा दे तो आपको सभी कुछ दर्ष दीखने लगेगा जैसा है वैसा दीखने लगेगा अंगूर है तो अंगूर दिखाई देगा एपल है तो एपल दिखाई देगी संत्रा है संत्रा दिखाई देगा आपको मती ब्रह्म नहीं होगा कि अंगूर कौन सा है संत्रा कौन सा है कि वस्तु हैं जैसी हैं वैसी दिखाई देने लगेंगी तो पिर आपको यह भी दिखाई होगा उनकी याद आएगी ये ग्यान की बात है भगवान को प्रणाम क्यों करें भगवान को हम जानते भी नहीं ये एहिंकार की बात है भगवान को नहीं जानते लेकिन जल तो पीते हो तो कम से कम इतना तो सोचो कि ये जल आता कहां से आप कहोगे निवारक वाले कहेंगे कि हड्सन रिवर से आता है जी तो मैं पूछता हूँ कि हड्सन रिवर में कहां से आता है जी स pandemic how cheap he or something unusual जाता है लिनमे कौन grandson अ कि हें करते सक प्रसेदेंट साइन्टिस्ट कौई पैसे वाला गदृ आदमी को इस बर्सात को कौ्ण चलाता है सुन्दर वायू, हवा बेह रही है, बरसात हो रही है, सुन्दर गहूं, चावल, फल, फ्रूट पक रहे हैं, हम जल पीते हैं सुन्दर, इसनान करते हैं, यह सब किसकी करपा है, कोई तो है जिसको आप नहीं जानते, बेशक, लिए इतना तो मालूम होना चाहिए, कि कोई है, जो यह चावल बनाता है, हमको बनाता है, हमारे बच्चों को बनाता है, जिसने चान, सूरज, तारे बनाए हैं, उनको इतना नियमित ढंक से चलाता फिराता है, कि एक दूसरे से एक दूसरा घ्रे, उपग्रे टकराता नहीं, और हमारा जीवन बड़े प्रसनता से चलता है कोई तो है जरूर जो आपके जनम का और मरण का कारण है वो कृष्ण है वो परमात्मा है परमीश्वर है तो यह ब्रह्मजाल जब तक आँखों के सामने रहेगा तो हम को असमंजस में पढ़े रहते हैं जैसे कोई चौराए पर खड़ा हुआ आदमी दिशा भूल हो जाता है इदर जाओ या उदर जाओ लेगे कोई ग्यानी आदमी जो जानने वाला है इस बात का वो मिलिया है और बोले भईया इदर मत जाओ जाओ कि इदर भी लेगे को इदर जाओगे तो काले नाद फुंकार रहे हैं इदर जाओगे इदर अंधकूप हैं उदर जाओगे तो दलदल है एक रास्ता है जो साफ और सीधा सुत्रा साफ सुत्रा है उस रास्ते पर जाओ तो आपका ब्रह्मदूर हो जाएn तो ऐसा कोई भवानका कोई शुद्ध भक्त होना चाहिए महत्मा होना चाहिए जो आपका मारघ दर्शन करे आपको मारघ बतला है तो आप चलते चलते शने शने पिपील का सोयोजन गता चलते चलते चीटी भी सोयोजन कहते हैं बारा सो किलोमीटर को चली जाती है बारा सो किलोमीटर नहीं जा सकते हैं चीटी की रफ्तार बहुत धीरे होती है लिनो सने सने धीरे धीरे सो योजन गता हाँ सो योजन चली जाती है बारा सो किलो मीटर तो आपको तो भगवान ने मनुष्य बनाया है चीन्टी नहीं बनाया आप भगवान का ध्यान भजन कीर्टन करते हुए भगवान के परमधाम वैकुंट इटर्निटी में प्रिवेश कर सकते हैं जा सकते हैं हुआ शाश्वत शरीर के आपको प्राप्ती हो सकती है जिसमें जनम मरण जराव्यादी ब्याप्त नहीं होती इन से छुटकारा हो जाता है सदेव के लिए बहुत एक संसार से और आपकी आत्मा इटर्निटी को प्राप्त करती है वेखुन्ट जगत के भगवान के प्रेमी भक्त के पुलिस को फोन कर रही थी प्रेदे फोन से